दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, लालू यादव को मिली जमानत, साढ़े तीन साल बाद खुली हवा में सांस ले सकेंगे पूर्व मुख्यमंत्री। जी हां, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव को रांची हाईकोर्ट से कई दिनों तक चली सुनवाई के बाद जमानत मिल ही गई। इसके साथ ही लालू यादव तीन साल बाद जेल से सकेंगे। लालू को जमानत मिलने से राजद समर्थकों में खुशी की लहर है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव को कुछ शर्तों पर बेल मिली है, जिसमें लालू प्रसाद को एक लाख के निजी मुचलके तथा दस लाख जुर्माना जमा करने का निर्देश दिया है। लालू प्रसाद को अपना पासपोर्ट जमा करना होगा। बिना कोर्ट की अनुमति के वे विदेश नहीं जा सकेंगे। उन्हें अपना मोबाइल नंबर और पता भी नहीं बदलने का निर्देश अदालत ने दिया है। दूसरी तरफ जमानत के बाद भी लालू को आएगी मुश्किलें। सीआरपीसी की धारा चार सौ सत्ताईस को आधार बनाकर जमानत रद्द कराने सुप्रीम कोर्ट पहुंच सकती है सीबीआई। जी हां, चारा घोटाले के मामले में लालू प्रसाद को मिली जमानत के खिलाफ सीबीआई सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकती है। सीबीआई ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और जल्द सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करेगी। सीआर की धारा चार सौ सत्ताईस को आधार बनाते हुए सीबीआई सुप्रीम कोर्ट से लालू प्रसाद की जमानत रद्द करने का आग्रह करेगी। सीबीआई के मुताबिक लालू प्रसाद को चार मामले में अलग-अलग सजा हुई है, लेकिन सीबीआई कोर्ट ने सभी सजा एक साथ चलाने का आदेश नहीं दिया है। बिहार में कोरोना बेकाबू, सीएम नीतीश ने की सर्वदलीय बैठक, कहा रविवार को देंगे सारी जानकारी। जी हां, बिहार में कोरोना की भयावह स्थिति को देखते हुए शनिवार को राज्यपाल फागू चौहान की अध्यक्षता में सर्वदलीय बैठक हुई। सुबह ग्यारह बजे से शुरू हुई इस बैठक में राज्यपाल, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद व रेणु देवी, विपक्ष के नेता यादव समेत सभी दलों के प्रतिनिधि ऑनलाइन जुड़े। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राजभवन सचिवालय से बैठक का संचालन किया गया। हालांकि बैठक में क्या फैसला लिया गया इसकी जानकारी सामने नहीं आई है। सर्वदलीय बैठक के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि रविवार को दोपहर के बाद कोरोना को लेकर लिए जाने वाले सभी फैसलों की जानकारी मीडिया को दी जाएगी। बिहार सरकार का बड़ा फैसला, अब सड़क दुर्घटना में मौत होने पर परिजनों को मिलेगा मुआवजा, जाने कितने मिलेगी राशि। जी हां, सड़क दुर्घटना में होने वाले मौत या गंभीर रूप से घायलों को सरकारी राहत प्रदान करने के लिए राज्य दावा न्यायाधिकरण का गठन होगा। परिवहन विभाग ने इस बाबत निर्णय ले लिया है। अनुमंडल पदाधिकारी के माध्यम से राज्य स्तरीय सड़क दुर्घटना के हताहत लोग मुआवजा राशि के लिए दावा कर सकेंगे। उल्लेखनीय है कि राज्य सड़क दुर्घटना में मौत होने पर उनके निकटतम परिजनों को पाँच लाख तो गंभीर रूप से घायलों को ढाई लाख रुपए देगी। बड़ी खबर, अभी खुले रहेंगे स्टेडियम, जिम और म्यूजियम। कला संस्कृति विभाग ने 16 मई तक बंदी वाले निर्देश 24 घंटे में वापस लिए। बिहार में खेलकूद से जुड़े सभी स्थानों, जिम को बंद करने, सभी म्यूजियम में आम लोगों की एंट्री पर 16 मई 2021 तक रोक लगाने वाले निर्देश को वापस ले लिया गया है। सरकार के कला संस्कृति व युवा विभाग ने शुक्रवार 16 अप्रैल को इससे जुड़े दो निर्देश जारी किए हैं। 24 घंटे के अंदर ही कल यानी 17 अप्रैल को इन दोनों निर्देश को वापस भी ले लिया गया है। बीते दो दिनों में यह चारों निर्देश छात्र एवं युवा कल्याण के निदेशक संजय सिन्हा के हस्ताक्षर के साथ जारी किए गए हैं। बिहार में इस साल गर्मी करेगी हालत खराब, मौसम विभाग का पूर्वानुमान, राज्य में सामान्य से कम होगी बारिश। जी हां, सूबे में इस बार मानसून की बारिश सामान्य से कम होगी। मौसम विभाग की ओर से जारी ताजा पूर्वानुमान के मुताबिक ईस्टर्न यूपी और राज्य के पश्चिमी भाग में सामान्य से कम बारिश के आसार है, जबकि पूर्वी बिहार में स्थिति थोड़ी बेहतर रहेगी और सामान्य के आसपास बारिश होगी। सूबे में कहीं भी सामान्य से अधिक बारिश का पूर्वानुमान नहीं है। हालांकि मौसमविदों का कहना है कि अभी यह प्राथमिक आंकड़ों के विश्लेषण के आधार पर जारी किया गया पूर्वानुमान है। मई के अंत तक जारी होने वाले पूर्वानुमान की सटीकता ज्यादा बेहतर होगी। मुजफ्फरपुर में 25 अप्रैल को होने वाली रैली स्थगित, अभ्यर्थियों को एंट्रेंस पास वापस करने का आदेश। कोरोना के बढ़ते मामले के बीच भारतीय सेना में भर्ती के लिए 25 अप्रैल को मुजफ्फरपुर में आयोजित रैली स्थगित कर दी गई है। इसके साथ ही सेना भर्ती कार्यालय ने अभ्यर्थियों को रिक्रूटमेंट रैली एंट्रेंस पास वापस करने का निर्देश दिया है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि यह रैली 25 अप्रैल को सेना भर्ती कार्यालय चक्कर मैदान में आयोजित होनी थी। बड़ी खबर, बेघर भी ले सकेंगे एलपीजी कनेक्शन, आवासीय प्रमाण पत्र की अब कोई जरूरत नहीं। जी हां, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने एलपीजी के नए कनेक्शन लेने वाले ग्राहकों को बड़ी राहत दी है। अगर आपके पास आवासीय प्रमाण पत्र नहीं है तो भी आप एलपीजी सिलेंडर का कनेक्शन ले सकते हैं। पहले आवासीय प्रमाण पत्र जरूरी था। सूबे में लगभग अठासी लाख संतावन हजार एलपीजी उपभोक्ताओं को सेवा देती है। इनमें अकेले पटना जिले में आठ लाख संतावन हजार ग्राहक हैं। सरकार ने बताया था कि सरकार प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत अगले दो वर्षों में एक करोड़ से ज्यादा फ्री में एलपीजी कनेक्शन देगी। सरकार का लक्ष्य सभी गरीब परिवारों को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराना है। सरकार अब बिना आवासीय प्रमाण पत्र के एलपीजी कनेक्शन दे रही है। इसके अलावा लोगों को अपने पड़ोस के तीन डीलरों से एक रिफिल सिलेंडर प्राप्त करने का विकल्प मिलेगा।
बड़ी खबर, खत्म हुआ विवाद, ईवीएम से ही होगा बिहार पंचायत चुनाव। विधानसभा वाली एम टू ईवीएम से होगा चुनाव, छह पदों के लिए हर बूथ पर होगी अलग अलग ईवीएम। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव विधानसभा चुनाव में इस्तेमाल हुई एम टू ईवीएम से होगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने कल इससे जुड़े आधिकारिक बयान जारी कर दिया है। M two EVM single post EVM है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में छह पदों के लिए हर बूथ पर छह अलग अलग ईवीएम का इस्तेमाल होगा। बिहार पंचायत चुनाव के लिए बनने वाले अनुमानित एक लाख बीस हजार बूथों के लिए राज्य निर्वाचन आयोग को लगभग सात से आठ लाख ईवीएम की जरूरत होगी। भारत निर्वाचन आयोग ने राज्य निर्वाचन आयोग को ईवीएम उपलब्ध कराने का जिम्मा लिया है। बिहार में कहर बरपा रहा है कोरोना। बिहार में पिछले 24 घंटे में बीस दशमलव चौवन प्रतिशत बढ़े मरीज, सात हजार आठ सौ सत्तर मिले नए संक्रमित। जी हां, बिहार में पिछले 24 घंटे में सात हजार आठ सौ सत्तर कोरोना संक्रमित मिले हैं, जो शुक्रवार को मिले छह हजार दो सौ तिरपन संक्रमितों से बीस दशमलव चौवन फीसदी अधिक है, यानी एक दिन में करीब बीस दशमलव चौवन फीसदी अधिक संक्रमित मिले हैं। राज्य के पाँच जिलों में तीन सौ से अधिक नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं कुल सत्ताईस जिलों में से अधिक नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है, जबकि चौंतीस संक्रमित के इलाज के दौरान मौत हो गई है। वहीं आपको बता दें कि राज्य में पटना में सर्वाधिक अठारह नए संक्रमित की पहचान की गई है। और बिहार सरकार का बड़ा ऐलान, प्रवासी मजदूर को दी जाएगी नौकरी, स्किल्ड लेबर को 10 लाख का लोन। जी हां, बिहार सरकार में श्रम संसाधन विभाग के मंत्री जीवेश मिश्रा ने बताया कि कोरोना महामारी के कारण पलायन को मजबूर प्रवासी मजदूर को बिहार में ही नौकरी दी जाएगी। श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा ने कहा कि कोरोना के समय दूसरे राज्य से बिहार आने वाले मजदूर के लिए रोजगार की व्यवस्था की जा रही है। इसके लिए उनकी कुशलता को देखते हुए 10 लाख का रुपये का लोन भी उन्हें दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इसमें सरकार की ओर से 5 लाख का अनुदान दिया जाएगा, शेष बचे पाँच लाख चौरासी किस्तों में उन्हें वापस करना होगा। बिहार में डीएल और फिटनेस प्रमाण पत्र अब 30 जून तक होंगे मान्य, परमिट के लिए इस तारीख तक करें आवेदन। जी हां, कोरोना महामारी को देखते हुए ड्राइविंग लाइसेंस, फिटनेस प्रमाण पत्र, वाहनों के रजिस्ट्रेशन और परमिट जैसे मोटर वाहन दस्तावेज की वैधता को 30 जून 2021 तक बढ़ा दिया गया है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के निर्देश पर परिवहन विभाग ने क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकार, सभी जिला परिवहन प्राधिकार और मोटरयान निरीक्षक को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी है। आपको बता दें कि इसका लाभ उन वाहन चालकों को मिलेगा जिनके दस्तावेज की वैधता 1 फरवरी 2020 या उसके बाद समाप्त हो चुकी है और कोरोना संक्रमण के कारण इसे फिलहाल बढ़ाया नहीं जा सकता है। परमिट के लिए 30 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए परिवहन विभाग ने बिहार, पश्चिम बंगाल और बिहार छत्तीसगढ़ के बीच परमिट संबंधित आवेदन करने की तारीख 30 अप्रैल तक बढ़ा दी है। पहले 15 अप्रैल तक अंतिम तिथि थी।
कोविड सहायता के रूप में सरकार ने बिहार के 15 लाख श्रमिकों के खाते में भेजे 446 करोड़ रुपए। जी हाँ, कोरोना काल में बिहार सरकार ने राज्य के लाखों श्रमिकों को राहत दी है।
जी।
उनके खाते में कोविड आर्थिक सहायता के रूप में 446 करोड़ से अधिक राशि भेजी गई है। श्रम संसाधन विभाग के मंत्री जीवेश कुमार द्वारा विश्वव्यापी कोविड 19 महामारी के मद्देनजर वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए वार्षिक चिकित्सा सहायता योजना के अंतर्गत बिहार सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड में निबंधित सभी निर्माण कामगारों को तीन हजार की दर से राशि का हस्तांतरण किया गया है।
आपको
बता दें कि कुल चौदह लाख सतासी हजार तेईस निबंधित निर्माण कामगारों को तीन हजार रुपये के हिसाब से चार सौ छियालीस करोड़ दस लाख उनसठ हजार की राशि उनके बैंक खातों में डीबीटी के जरिए भेजी जा रही है। बिहार में कोरोना के बढ़ते मामले पर हाईकोर्ट ने जताई चिंता, स्वास्थ्य विभाग की जमकर खिंचाई। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले पर पटना हाईकोर्ट ने चिंता जताते हुए स्वास्थ्य विभाग को पूरी जानकारी देने का आदेश देते हुए जमकर खिंचाई की है। कोर्ट ने जांच रिपोर्ट में देरी, इलाज नहीं मिलने आदि पर चिंता जताई है। कोर्ट का कहना था कि आम जन के लिए सरकारी अस्पताल का दरवाजा लगभग बंद सा है। आम जन को भर्ती करने से मना कर दिया जा रहा है। कहीं बेड नहीं होने तो कहीं ऑक्सीजन नहीं होने की जानकारी दी जा रही है। यह गलत है। अस्पताल आए लोगों को भर्ती करने तथा उन्हें बेहतर इलाज देने की व्यवस्था की जानी चाहिए। सुविधा नहीं है तो उसे बढ़ाने तथा संसाधन उपलब्ध कराने की कार्रवाई करें। जरूरत के हिसाब से संसाधन मुहैया कराए। कोर्ट ने मामले पर अगली सुनवाई 17 अप्रैल की तारीख निर्धारित की है। और अंत की बड़ी खबर, केंद्र सरकार की स्क्रैप पॉलिसी के तहत बिहार में करीब डेढ़ लाख गाड़ियां होगी सड़क से बाहर। फिटनेस जांच के लिए बिहटा में खुलेगा केंद्र। राज्य को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए राज्य सरकार इलेक्ट्रिक बैटरी व सीएनजी से चलने वाली गाड़ियों को बढ़ावा दे रही है। सरकार व्यावसायिक वाहनों में अनुदान भी दे रही है ताकि लोग पुरानी गाड़ियों को सीएनजी में कन्वर्ट कर ले। वहीं विभाग सड़क से पुरानी गाड़ियों को हटाने के लिए बिहटा में निरीक्षण एवं प्रमाणीकरण केंद्र खोलेगा। इस केंद्र के माध्यम से ही पुरानी गाड़ियों को सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि वह सड़कों पर चलने के योग्य है या नहीं। बिना इसके सर्टिफिकेट के लिए कोई सड़क पर गाड़ी नहीं चला पाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के सबसे लंबी नदी कौन सी है।
आज।
इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।